ये है सिटी स्कैन वाला रूम। यहाँ आप देखिए ये मशीन, बड़ी सी मशीन जो आप देख रहे हैं, जिनका कभी सिटी स्कैन हुआ होगा वो तो जानते होंगे, जिनका नहीं हुआ होगा उनको बता दूँ ये सिटी स्कैन वाला मशीन है और इसमें यहाँ होल बॉडी का स्कैन जो है वो किया जाता है। किसी भी
हज़ार से ज़्यादा नी रिप्लेसमेंट हम कर चुके हैं, स्पाइन की भी सर्जरीज या स्पोर्ट्स इंजरीज, लिगामेंट की सर्जरीज या फ्रैक्चर, कॉम्प्लेक्स फ्रैक्चर सर्जरीज।
व्यू का अल्ट्रासाउंड रूम है। यहाँ देखिए जब भी, क्योंकि यहाँ पे गायनी स्पेशलिस्ट का है कहा ही जाता है इस हॉस्पिटल हॉस्पिटल को। यहाँ पर बहुत सारे जो प्रेग्नेंट वुमेन हैं वो आती हैं और एक बेहतरीन सुविधा जो है यहाँ से लेकर जाती हैं।
यहाँ पे हमारे सारे टेस्ट ही होते हैं, माइक्रोबायोलॉजी है, बायोकेमिस्ट्री है, पैथोलॉजी है। तो हमारे जितने भी आईपीडीज पेशेंट है या बाहर से जो पेशेंट आते हैं यहाँ पे सारा इन्वेस्टिगेशंस हो जाता है।
ये Hill View का एनआईसीयू वार्ड है जहाँ बिल्कुल छोटे बच्चे, नवजात बच्चों का इलाज होता है। आप ये देखिए ये है Hill View का फार्मेसी। यहाँ जो है सारी दवाएं उपलब्ध हो जाती है जो भी डॉक्टर्स लिखते हैं। इस फार्मेसी में सभी तरह की दवाएं।
हाँ हाँ, यहाँ पे जो भी मरीज़ यहाँ हमें जो बाहर से दिखाने के लिए आते हैं या जो भी एडमिटेड है यहाँ पे पेशेंट, उनको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं।
और ये रहा ऑपरेशन थिएटर। ये देखिए पहले आप पूरा विजुअल्स देख लीजिए कि ऑपरेशन थिएटर कैसा होता है, क्या होता है।
हमारे पास हर एक चीज़, सारी टेक्नोलॉजी, सब चीज़ अवेलेबल है हमारे यहाँ। हम सब चीज़ कर सकते हैं। इनफैक्ट घुटनों के लिए तो पिछले जो छः सात आठ साल से मैं रांची में कर रहा हूँ, हज़ार से ज़्यादा घुटने बदले हैं और हमारा successful rate success rate almost hundred percent है।
यहाँ पे हम हमारे सारे ऑर्थोपेडिक केसेस होते हैं, न्यूरो सर्जरी के केसेस, क्रेनियोटॉमी वगैरह जो होते हैं, स्कल की सर्जरी होती है, वो सारी सर्जरीज हम लोग यहाँ पे करते हैं। साथ ही साथ ऑब्स एंड गाइनी के जितने केसेस होते हैं, मेजॉरिटी जो भी मेजर केसेस होते हैं हमारे, वो हम लोग यहाँ पे करते हैं।
ये है Hill View hospital. इस वक्त हम Hill View hospital में आए हैं जो कि बरियातू में है और इस हॉस्पिटल के अंदर ले जाकर हम आपको दिखाएंगे कि ये हॉस्पिटल बाकी हॉस्पिटल से कैसे बेहतरीन है, कैसे आपको बेहतर से बेहतर सुविधाएं जो है इलाज के मामले में प्रोवाइड कर रहा है और क्या कुछ एडवांस सुविधाएं हैं जो आपको Hill View hospital में मिल रही हैं। आइए आपको अंदर ले चलते हैं और हर एक चीज़, हर एक वार्ड को आपको हम घुमाकर बारीकी से दिखाते हैं कि क्या कुछ इस हॉस्पिटल में सुविधाएँ दी जा रही है। इस वक्त देखिए ये सभी जो हैं ये मरीज बैठे हुए हैं यहाँ, मरीज के अटेंडेंट बैठे हुए हैं यहाँ और हॉस्पिटल में काफ़ी कुछ, काफ़ी वार्ड है, हर तरह के इलाज की जा रही है, सारी सुविधाएं दी जा रही है। उन सारी सुविधाओं से हम आपको रूबरू करवाते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या इलाज जो है वो पॉसिबल है। ये देखिए Hill View hospital का आईसीयू रूम है। यहाँ यहाँ पर हर तरह की वो सुविधाएं हैं जो क्रिटिकल कंडीशन में मरीजों को दी जाती है। क्या कुछ सुविधाएं हैं, कैसे कैसे यहाँ इलाज होता है, वो सारी चीज़ें हमें बताएंगे स्निग्धा रॉय मैम, Hill View की एडमिनिस्ट्रेटिव हैं, वह यहाँ सब कुछ देखती हैं। ये मैम, ये आईसीयू रूम है और क्या कुछ सुविधाएं यहाँ पर दी जा रही है मरीजों को। जब क्रिटिकल कंडीशन हो जाता है तभी यहाँ भेजते हैं या फिर और?
आ, हमारे जो भी एक्सीडेंटल ट्रॉमा के केसेस आते हैं, ठीक है, जिनको ज़रूरत होती है क्रिटिकल केयर की तो हम लोग उनको इमरजेंसी से सीधा यहाँ पे आईसीयू में लाते हैं। यहाँ पे हमारे क्रिटिकल केयर टीम है जो 24 घंटा यहाँ पे उपलब्ध रहते हैं और वो लोग फिर उनकी सेवा देते हैं।
किस तरह की मशीनें यूज़ की जा रही हैं?
सॉरी,
किस तरह की मशीनें वगैरह यूज़ की जा रही हैं?
यहाँ पे सारे हाई एंड मशीन्स हैं। हमारे यहाँ पे फाइव वेंटिलेटेड बेड्स हैं। जो बेड्स भी हैं वो भी फुल्ली मोटराइज्ड बेड है। अगर कोई भी पेशेंट अगर सीरियस होता है उनको हम इजीली मोबिलाइज कर सकते हैं एक जगह से दूसरे जगह पे। मतलब एक एक चीज़ यहाँ पे बहुत ही हम लोगों ने ध्यान पे रख के बनाया है। जो पेंडेंट है आप देख सकते हैं, पेंडेंट में ही हमारे सारे इक्विपमेंट्स अटैच्ड है। <clears throat> मॉनिटर को ले लीजिए, सक्शन सक्शनिंग ले लीजिए, ठीक है, आपके जो सिरिंज पंप्स हैं, इन्फ्यूजन पंप्स हैं, वेंटिलेटर, सब कुछ एक वो पेंडेंट पे अटैच रहता है। सो that जो भी आपके एरियाज़ है बेड के, वो पूरे इक्विपमेंट स्कैटर्ड नहीं है। और ये बहुत आसानी से जो सिस्टर्स, जो डॉक्टर्स यहाँ पे काम करते हैं वो लोग अपना विदाउट हैजल फ्री यहाँ पे काम कर सकते हैं। नहीं तो आप कोई भी जब भी पेशेंट क्रिटिकल होता है तो बहुत ही आप देखेंगे कि अफरा तफरी मच जाता है। लेकिन यहाँ पे हम लोग इस तरह से इसको डिज़ाइन किए हैं कि बेड के आपके चारों तरफ आपका पूरा स्पेस है जहाँ से कोई भी पेशेंट को हैंडल कर सकता है, कोई भी एंगल से हैंडल कर सकता है।
आईसीयू की बात आते ही सबसे पहले दिमाग में आता है कि बहुत खर्च बैठेगा, तो क्या अदर्स हॉस्पिटल से यहाँ पर थोड़ी रियायत है?
नहीं, हम लोग बहुत ही इकोनॉमिकल वे में हम लोग अपना आईसीयू चला रहे हैं। आप ये हम लोग जब ये आईसीयू को खोले थे, ये almost two and half years हो गए हैं, ठीक है। और हम लोग का जो मोटो था कि हम लोग को बहुत ही इकोनॉमिकल रखना है यहाँ का रेट्स, और हम लोग अभी भी उस चीज़ पे हम लोग कायम हैं। बहुत ही कम किफ़ायत में हम लोग यहाँ पे आईसीयू की मरीज़ों का इलाज करते हैं।
बिल्कुल, देखिए ये बेड देख लीजिए आप, कितना सब कुछ बहुत ही अच्छे से, आप कहें तो आप आएँ तो सीधा यहाँ जब भी कोई आना चाहता नहीं है, लेकिन अगर आता है तो वो बिल्कुल स्वस्थ होकर यहाँ से लौट रहा है। और सारी सुविधाएँ आप देखिए, जैसा कि मैम ने बताया कितना अच्छा है। दूसरी चीज़ ये कि आईसीयू के नाम पर डरना नहीं है कि भाई हमें बहुत ज़्यादा कॉस्ट लग जाएगा क्योंकि हम आईसीयू में भर्ती हो रहे हैं। यहाँ सीधा दाम जो है वो कहीं भी अदर हॉस्पिटल से वो आधा हो जाता है। तो ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है और बहुत अच्छी चीज़ है। इसलिए Hill View को हम इसलिए भी आपको रेफरेंस देंगे कि आपको आना चाहिए, क्योंकि यहाँ की सुविधाएं जो हैं बहुत अच्छा है। आपको लगेगा ही नहीं कि आप किसी हॉस्पिटल में हैं या सीरियस कंडीशन यहाँ जो है वो नहीं बनाया जाता। ये है Hill View का डायलिसिस स्वीट, यानी कि किडनी की बीमारी से जो लोग जूझ रहे हैं, आप जानते होंगे कि वो डायलिसिस कुछ समय के अंतराल में करवाते रहते हैं, लेकिन यहाँ क्यों करवाएंगे, क्या कुछ सुविधा है वो हमें बताएंगे वसीम। वसीम, यहाँ पर लोग डायलिसिस क्यों करवाएं?
डायलिसिस हमारे पास कराने के बेनिफिट्स हैं। बेनिफिट्स में जैसे मशीन जो आप देख सकते हैं, हम लोग फ्रेजेनियस का five zero zero eight S machine use करते हैं, जो अपने एंड में हाईएस्ट ग्रेड की मशीन आती है। दूसरी चीज, दूसरी बात यह है कि आपने मेंशन किया डायलिसिस स्वीट। डायलिसिस स्वीट इसलिए है क्योंकि हमने एक यहाँ पे डिलक्स रूम का फैसिलिटी यहाँ पे दिया हुआ है। यूजुअली जो होता है एक हॉल होता है जिसमें काफ़ी पेशेंट्स होते हैं, प्राइवेसी नहीं होती है, लेकिन हमारे यहाँ क्या है कि हम एक सेपरेट रूम प्रोवाइड करते हैं पेशेंट को। पेशेंट की फैमिली यहाँ पे पेशेंट के साथ रह सकते हैं। यहाँ पे एंटरटेनमेंट फैसिलिटीज़ हैं क्योंकि चार घंटे तीन घंटे की डायलिसिस होती है, उनके पास टीवी के ऑप्शंस होते हैं, वाईफाई का ऑप्शन होता है, यहीं पे पेशेंट अपना खाना पीना सब कुछ कर सकते हैं। तो ये सब बेनिफिट्स हैं हमारे पास में। यहाँ पे प्राइवेसी का पूरा ध्यान रखा जाता है, पेशेंट के कंफर्ट का, पेशेंट के प्राइवेसी का ध्यान रखा जाता है।
और प्राइवेसी का पूरा ध्यान रखा जाता है। बिल्कुल, देखिए ये वो मशीन है जैसा इन्होंने बताया, इस मशीन का नाम भी बताया कि कैसे यहाँ पर डायलिसिस हो रहा है। और रूम का आप पूरा एनवायरनमेंट देखिए, पूरे माहौल को देखिए आप, बिल्कुल आपको कहीं से भी नहीं लगेगा कि हम हॉस्पिटल के किसी डायलिसिस रूम में हैं। बहुत ही अच्छा माहौल है, बहुत ही अच्छे तरीके से लोग यहाँ पर तीन से चार घंटा बिता सकते हैं। कंफर्टेबल वे में यहाँ पर इलाज किया जा रहा है, चाहे वो आप किसी भी रूम में यहाँ पर चले जाएं, आपको लगेगा कि हम किसी होटल के रूम में थोड़ी देर के लिए ठहर गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, हॉस्पिटल ही है ये। लेकिन फिर भी आपके एंटरटेनमेंट से लेके आपके कंफर्ट जोन का हर चीज़ का पूरी तरह से ध्यान रखा जा रहा है। देखिए ये अभी आप विजुअल में देखिए, ये लेबोरेटरी है Hill View hospital का, और यहाँ पर क्या कुछ सुविधाएं हैं वो मैडम बता देंगे आप लोगों को। हम ये जो लेबोरेटरी है क्या कुछ काम करता है यहाँ?
यहाँ पे हमारे सारे टेस्ट्स ही होते हैं, माइक्रोबायोलॉजी है, बायोकेमिस्ट्री है, पैथोलॉजी है। तो हमारे जितने भी आईपीडीज पेशेंट है या बाहर से जो पेशेंट आते हैं, यहाँ पे सारा इन्वेस्टिगेशंस हो जाता है।
मतलब जो भी पेशेंट आया उसका किसी भी तरीके का जांच रहेगा तो यही
हर तरह का जांच यहाँ पे हो जाता है, नहीं कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं होती है।
कहीं बाहर जाने की
हमारे पास सारे आ, सारे इक्विपमेंट्स जो भी हैं सब ऑटोमेटिक वाले इक्विपमेंट्स हैं, जिसमें ऑथेंटिकेटेड रिजल्ट्स हम लोग को मिलते हैं। यहाँ पे हमारा जो लैब है वो हमारा ईकास वेलोर के साथ भी जुड़ा हुआ है, तो यहाँ के जो भी टेस्ट रिजल्ट्स होते हैं उसको हम लोग मैच करते हैं वेलोर के रिजल्ट्स के साथ। तो ये एक स्टैंडर्डाइजेशन का किट है जिससे हम लोग को अपना जो क्वालिटी है उसको मेंटेन करने में हम लोग को सहायता मिलती है।
ओके, तो देखिए यहाँ के सारे टेस्ट जो भी होते हैं वो वेलोर से डायरेक्ट कनेक्टेड है, जैसे कि मैडम ने बताया। और देखिए आप यहाँ पर देखेंगे सारे एडवांस टेक्नोलॉजी वाली सारी मशीनें हैं और इससे ज़्यादा ऑथेंटिक होता है। तो ये देखिए ये है Hill View का फार्मेसी। यहाँ जो है सारी दवाएं उपलब्ध हो जाती है जो भी डॉक्टर्स लिखते हैं। इस फार्मेसी में सभी तरह की दवाएं।
हाँ हाँ, यहाँ पे जो भी मरीज़ यहाँ हमें जो बाहर से दिखाने के लिए आते हैं या जो भी एडमिटेड है यहाँ पे पेशेंट, उनको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं होती है, उनको सारी सुविधाएं यहाँ पे ही उपलब्ध हो जाती हैं।
ये एक्चुअली ट्वेंटी फोर आवर्स मतलब चौबीस घंटे ये फार्मेसी खुली रहती है। जब भी जिसको भी अगर ज़रूरत होती है दवाई की तो यहाँ से वो ले सकते हैं।
मतलब ये तो बहुत ईजी हो जाएगा, डॉक्टर ने तुरंत दवा लिखा।
हाँ हाँ ये बहुत ही आसान हो जाता है कि जो भी प्रेस्क्राइब्ड मेडिसिन है उसके लिए आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं होती है। सब एक ही रूफ के अंदर ही आपको सारी सुविधाएँ मिल जाती है।
जी तो देखिए आप यहाँ पर दवा की दुकान भी है, आप देख लीजिए ये नीचे ग्राउंड फ्लोर के नीचे वाले बेसमेंट में है। और यहाँ सबसे अच्छी बात यह है कि जैसे ही डॉक्टर आपको कोई भी दवा प्रिस्क्राइब करते हैं वो तुरंत ही आप यहाँ पर ले सकते हैं, आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं होती है। वैसे भी जब घर में कोई बीमार रहता है तो जो लोग होते हैं फैमिली मेम्बर्स वो पहले ही परेशान होते हैं, तो कितनी ही भागा दौड़ी करेंगे वो। इसलिए एक जगह पर एक रूफ के अंदर आपको सारी सुविधाएँ जो है Hill View में मिलती है, चाहे वो किसी भी तरह की मेडिकल से जुड़ी हुई चीज़ें। ये Hill View का अल्ट्रासाउंड रूम है। यहाँ देखिए जब भी, क्योंकि यहाँ पे गायनी स्पेशलिस्ट का है कहा ही जाता है इस हॉस्पिटल हॉस्पिटल को। यहाँ पर बहुत सारी जो प्रेग्नेंट वुमेन हैं वो आती हैं और एक बेहतरीन सुविधा जो है यहाँ से लेकर जाती हैं। यहाँ देखिए बिल्कुल हाई टेक्नोलॉजी वाली मशीनें यहाँ पर लगी हुई हैं और कितना कंफर्टेबल माहौल है रूम का वो भी देखिए। और क्या कुछ सुविधाएं हैं मैडम से पूछ कर समझते हैं। मैडम अल्ट्रासाउंड रूम में देखिए बाहर से जब भी आते होंगे यहाँ चेकअप के लिए महिलाएँ तो अल्ट्रासाउंड ज़रूरी होता है, तो वो यहीं करवा लेती हैं।
हाँ हाँ सब यहीं पे अपना अल्ट्रासाउंड करवाती हैं और एएनसी जो जब भी वुमेन कोई भी प्रेग्नेंट होती है तो उनके थ्री ट्राइमेस्टर्स होते हैं, ठीक है, सारे ट्राइमेस्टर्स के यहाँ पे अल्ट्रासाउंड हो जाते हैं। और स्पेशली थ्री डी हम लोग इनिशियल स्टेज में ही जो नेज़ल बोन है ये सारा का हम लोग मेजरमेंट ये सब दे के हम लोग बता सकते हैं कि जो भी बेबी है वो वेल बेबी है कि नहीं है। ये सारी सुविधाएं यहाँ पे उपलब्ध है। खाली गर्भवती महिलाओं का ही नहीं बल्कि नॉर्मल अल्ट्रासाउंड्स भी यहाँ पे हो जाते हैं। जैसे कि किन्हीं को अगर पेट की शिकायत है, किडनी की शिकायत है, लिवर की शिकायत है, उनको अगर होल एब्डोमेन का अगर अल्ट्रासाउंड कराना हो तो वो सारी सुविधाएं भी मौजूद है यहाँ पे।
देखिए ये एक अच्छी बात हो गई, आप Hill View hospital आएँ तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ गायनी वाले जो हैं वही यहाँ पर आ सकते हैं, अदर भी किसी भी तरह की चीज़ों को आपको अल्ट्रासाउंड करानी हो तो यहाँ का बहुत कंफर्टेबल माहौल है, आप बिल्कुल करा सकते हैं। ये देखिए ये है सिटी स्कैन वाला रूम। यहाँ आप देखिए ये मशीन, बड़ी सी मशीन जो आप देख रहे हैं, जिनका कभी सिटी स्कैन हुआ होगा वो तो जानते होंगे, जिनका नहीं हुआ होगा उनको बता दूँ ये सिटी स्कैन वाला मशीन है और इसमें यहाँ होल बॉडी का स्कैन जो है वो किया जाता है। किसी भी तरह की परेशानी होती है तो डॉक्टर आप लोगों को लिखते हैं कि आपके हेड में कोई इंजरी है या कुछ भी है तो आप सिटी स्कैन सर का करवाइए। उस दरमियान यहाँ पर किस तरह का सिटी स्कैन हो रहा है?
यहाँ पे हर एक चीज़ का सिटी स्कैन होता है, सिर से लेके पैर तक। अगर इमेजिन कीजिए कोई भी अगर ट्रॉमा वाले अगर पेशेंट आते हैं तो उनका मेन हेड इंजरी का होता है, तो जैसे ही वो पेशेंट आए तो हम लोग तभी के तभी हम लोग देख सकते हैं कि उनके हेड में कोई कंट्यूजन है कि नहीं, कोई प्रॉब्लम है कि नहीं, ठीक है। यहाँ पे हर एक ऑर्गन का, और ये जो मशीन है ये 96 स्लाइस का मशीन है, इसमें हर कुछ बहुत ही माइन्यूटली सारा डिटेल्स इसमें हम लोग को दिख जाता है। क्योंकि हमारे झारखंड में मेनली 11 स्लाइस ये सारे मशीन्स है, बट ये काफ़ी हाई एंड मशीन है जिसमें ये 96 स्लाइस
सिक्स ओके, तो जनरली जो भी झारखंड में जैसा मैडम ने बताया कि इलेवन स्लाइस या फिर थोड़ा ज़्यादा होता है, यहाँ देखिए 96 स्लाइस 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 का है ये मेडिकल टर्म है, इसलिए हम लोग थोड़ा सम, सोच समझ कर कहते हैं।
96।
ये मशीन देखिए बहुत एडवांस है, बहुत ही एडवांस, जैसा इन्होंने बताया हर तरह की बिल्कुल एक्यूरेट जो पॉइंट होता है वो यहाँ पर मेज़र होता है। और यहाँ का वातावरण, यहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। बिल्कुल भी पेशेंट को ऐसा किसी भी तरीके का डराने वाला माहौल जो होता है अस्पतालों का वो नहीं है, आपको बिल्कुल कंफर्टेबल फील कराया जाए। और सबसे ज़रूरी बात ये होती है कि सिटी स्कैन हमने कराया तो हमें रिपोर्ट कितनी देर में हमें मिलेगा, तो उसका ये यहाँ पर अच्छा बेनिफिट है कि सिर्फ डेढ़ घंटे में आपको रिपोर्ट दे दिया जाएगा। कहीं भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं, आप जब भी उनको आपको सिटी स्कैन लिखा जाता है तो आप सिटी स्कैन कराने के बाद काफ़ी देर इंतज़ार करते हैं कि भाई चार घंटे रुको, पाँच घंटे रुको, बारह घंटे रुको, कल आइएगा, परसों आइएगा, ऐसा कहा जाता है। लेकिन यहाँ सिर्फ डेढ़ घंटे में आपको रिपोर्ट दे दिया जाता है। ये है Hill View का इमरजेंसी वार्ड। देखिए यहाँ, यहाँ आप जैसे ही इंटर करेंगे आपको एक अच्छा माहौल जो है वो मिलेगा, आप बहुत कंफर्टेबल फील करेंगे, इन्वायरमेंट काफ़ी अच्छा है, बिल्कुल भी आपको मरीजों वाली फीलिंग यहाँ नहीं आएगी। अब देखिए यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं तीन बेड लगे हुए हैं, इमरजेंसी वार्ड है, तुरंत ही मरीजों को रिसीव किया जाता है। क्या कुछ सुविधाएं हैं हम यहाँ पर इनसे पूछ कर जानते हैं। अच्छा, कैसे इमरजेंसी वार्ड में कैसे काम होता है?
जो पेशेंट हमारे पास में आते हैं उनको पहले इमरजेंसी में शिफ्ट किया जाता है। यहाँ पे पेशेंट का वाइटल्स लिया जाता है, उनका सारा जो भी है बीपी, शुगर, ये सब चेक किया जाता है। उसके बाद तुरंत ही यहाँ पे सीनियर कंसल्टेंट आते हैं जो पेशेंट को चेक करते हैं। अगर कुछ टेस्ट की ज़रूरत होती है तो डॉक्टर यहाँ पे टेस्ट एडवाइस करते हैं और यहीं से सैंपल लेकर के हम लोग जहाँ भी भेजना है भेज देते हैं। अगर पेशेंट नॉर्मल होते हैं तो यहाँ से वार्ड में शिफ्ट कर दिया जाता है। अगर क्रिटिकल पेशेंट है तो यहाँ पे कुछ स्टेबलाइज करके यहाँ से उनको आईसीयू शिफ्ट कर दिया जाता है।
इनिशियल स्टेज में यहीं पर
इनिशियल असेसमेंट पेशेंट का सब यहीं पे होता है।
कुछ लोग ऐसे भी होते होंगे जिनको ज़रूरत नहीं होती होगी आगे जाने की फर्स्ट एड के बाद।
बिल्कुल, जो भी ड्रेसिंग होता है, जैसे कोई पेशेंट आए हैं, अगर कहीं पे कट हो गया है, थोड़ा बहुत हम लोग ये करके ही उनको भेज सकते हैं, तो ड्रेसिंग वगैरह हम लोग यहीं से करके पेशेंट को रिलीज़ कर देते हैं। इनफैक्ट अगर कोई डे केयर पेशेंट हैं जिनको सिर्फ हमें तीन चार घंटे मॉनिटरिंग की ज़रूरत है तो हम लोग यहीं पर रखते हैं पेशेंट को, तीन चार घंटे उनकी मॉनिटरिंग होती है, फिर यहाँ से हम लोग पेशेंट को भेज देते हैं।
देखिए ये बेड है, काफ़ी अच्छा यहाँ का माहौल आपको दिखेगा। ये सारी मशीनें हैं, या जो भी ज़रूरत होती है इनिशियल स्टेज पर एक मरीज़ को, वो सब कुछ यहाँ पर है और काफ़ी अच्छा माहौल जो है इमरजेंसी वार्ड में भी मिलता है लोगों को यहाँ। ये Hill View का एन आई सी यू वार्ड है, जहाँ बिल्कुल छोटे बच्चे, नवजात बच्चों का इलाज होता है। आप पहले विजुअल में देख लीजिए, छोटे-छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे जो हैं उनका ये भी ट्रीटमेंट है, अंडर ऑब्जर्वेशन है, इन लोगों का इलाज चल रहा है। कैसे यहाँ इलाज होता है, कैसे ट्रीटमेंट होता है, मैम बताएंगे। मैम, किन बच्चों को यहाँ रखा जा रहा है और कैसे पूरा ट्रीटमेंट का क्या सिस्टम?
यहाँ पे जो बच्चे समय से पहले, जिनको हम लोग प्री मैच्योर बेबीज़ कहते हैं, उनकी जो मदर्स की डिलीवरीज होती है उन बच्चों को यहाँ पे हम लोग रखते हैं। उनका लो बर्थ मैनेजमेंट का हम लोग यहाँ पे करते हैं। प्लस जिन बच्चों को सांस लेने में दिक्कत होती है, उनको ब्रीदिंग डिफ़िकल्टीज होती है, बहुत जनों को जन्म के बाद फिर जॉन्डिस भी होता है, तो हम लोग यहाँ पे फोटोथेरेपी की भी सुविधा यहाँ पे उपलब्ध है। हमारे पास, मैं आपको बताती हूँ, एक ट्वेंटी सिक्स वीक्स में एक बेबी हुआ था, उसकी मदर को चिकन पॉक्स हो गया था, तो उसकी डिलीवरी हुई और वो बच्चा बस साढ़े छः सौ ग्राम का था। ठीक है, जनरली जो एक नॉर्मल बेबी जो मैच्योर होता है वो छत्तीस सप्ताह में होता है, लेकिन वो टेन वीक्स पहले ही वो बेबी का बर्थ हो गया था। तो उसको हम लोग यहाँ पे बहुत ही प्यार से, हमको लगता है वो बच्चा यहाँ पे around two to two two and half months यहाँ पे रहा और अभी वो बच्चा काफ़ी बड़ा हो गया है। तो इस तरह के केसेस यहाँ पे आते हैं जो काफ़ी छोटे बच्चे हैं, नवजात शिशुज हैं, जिनको बहुत तरह की दिक्कतें होती हैं, तो उनको यहाँ पे रखा जाता है, उनका इलाज किया जाता है। यहाँ पे बहुत तरह के मशीन्स भी है हमारे पास, हाई हाई फ्लो है, सी पैप है, वेंटिलेटर्स है, जिनके द्वारा अगर बच्चों को ज़रूरत होती है तो उन मशीनों के द्वारा हम लोग उनको ठीक करने में सहयोग देते हैं।
मतलब ये कि बच्चे आते हैं बीमार तो वो ठीक होकर जाते हैं।
हाँ हाँ, हम लोग की तो कोशिश यही रहती है कि ठीक होके जाए। कोई भी डॉक्टर ये नहीं चाहेगा कि हमारा बच्चा ठीक ना हो।
और ये रहा ऑपरेशन थिएटर। ये देखिए, पहले आप पूरा विजुअल्स देख लीजिए कि ऑपरेशन थिएटर कैसा होता है, क्या होता है और यहाँ पर क्या-क्या मशीनें हैं, पहले आप वो देख लीजिए। फिर आपको बताती हूँ कि यहाँ पर किस किस तरह के ऑपरेशन जो है, किस किस तरह की सर्जरी की जा रही है। वसीम को आप लोगों ने देखा, सुना भी इनको। वसीम, किस तरह की यहाँ पे सर्जरी, किस तरह के ऑपरेशन जो है वो किए जा रहे हैं?
देखिए, ये ओटी जो है हमारा, इसे मॉड्यूलर ओटी कहते हैं। यहाँ पे हम हमारे सारे ऑर्थोपेडिक केसेस होते हैं, न्यूरो सर्जरी के केसेस, क्रेनियोटॉमी वगैरह जो होते हैं, स्कल की सर्जरी होती है, वो सारी सर्जरीज हम लोग यहाँ पे करते हैं। साथ ही साथ ऑब्स एंड गाइनी के जितने केसेस होते हैं, मेजॉरिटी जो भी मेजर केसेस होते हैं हमारे, वो हम लोग यहाँ पे करते हैं। यहाँ पे फ़ायदा ये रहता है कि सबसे पहला चीज़ तो जो हॉस्पिटल के हमारे एन ए बी एच स्टैंडर्ड्स हैं, उन स्टैंडर्ड्स के हिसाब से इस ओटी को डिज़ाइन किया गया है। यहाँ पे लो इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं और सैनिटाइजेशन का बेटर हम लोग को यहाँ पे ऑप्शंस मिलता है। यहाँ के जो मशीन्स हैं, काफ़ी हाई एंड मशीन्स हमने यहाँ पे लगाई हैं, चाहे आप सी आर्म देखें या आप वेंटिलेटर मशीन देखें या एनेस्थीसिया मशीन देखें, तो जो भी अपनी कैटेगरी के बेस्ट मशीन्स हैं वो हमने यहाँ पे लगाए हुए हैं। तो ये मॉड्यूलर ओटी हमारा।
इस, इस हॉस्पिटल में हर तरह के ऑपरेशन जो है वो
टोटल ऑपरेशन, जितनी तरह के भी ऑपरेशंस होते हैं, कार्डियक ऑपरेशंस को छोड़ करके, कार्डियक यूनिट है नहीं हमारे पास अभी, कार्डियक को छोड़ के बाकी हर तरह के केसेस हम लोग करते हैं यहाँ पे।
जी।
ये सारी मशीनें बहुत एडवांस हैं।
जी बिल्कुल, अपने अपने डिपार्टमेंट के बेस्ट जो मशीन्स हैं, हाई एंड मशीन्स हमने यहाँ पे लगाई हुई हैं।
बिल्कुल, तो आप देखिए यहाँ पे मशीनों के बारे में आपको बताया वसीम ने, और अभी भी आप देख लीजिए बहुत अच्छा माहौल जो है ऑपरेशन थिएटर का दिया गया है। हम टीवीज़ में देखते हैं या कहीं उस तरह का बिल्कुल माहौल है यहाँ, और काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बेहतरीन से बेहतरीन आपको देने की कोशिश जो है Hill View कर रहा है कि आप कितना कम किफ़ायती रेंज में यहाँ पर आएँ और एक बेहतरीन इलाज लेकर जाएं, आप स्वस्थ होकर जाएं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है हेल्थ के इश्यूज़ में कि आपको कितने भी पैसे लगे लेकिन आपको इलाज सही मिलना चाहिए, और उस बात का यहाँ पूरा ध्यान रखा जा रहा है कि आपको इलाज कितना बेहतरीन Hill View प्रोवाइड कर सके, चाहे वो किसी भी तरह की बीमारी हो। कार्डियक के बारे में जैसा उन्होंने बताया कि उसकी यूनिट छोड़कर बाकी सारी चीज़ों के ऑपरेशन जो है यहाँ हो रहे हैं, और सबसे अच्छी बात यह है कि सारे सक्सेसफुल। आजकल की भाग दौड़ वाली ज़िंदगी में लोग घुटनों के दर्द से काफ़ी परेशान रहते हैं, स्पाइनल कॉर्ड के दर्द से परेशान रहते हैं, लेकिन अब आपको परेशान रहने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम अभी हमारे साथ जुड़ गए हैं डॉक्टर नितेश प्रिया हैं, जो कि इन्हीं चीज़ों के स्पेशलिस्ट हैं। अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, काफ़ी बेहतरीन इलाज करते हैं। नितेश जी, लोग बहुत परेशान आजकल हो जा रहे हैं घुटनों के दर्द से, रीढ़ के दर्द से, हड्डियों के दर्द से परेशान हैं लोग। तो क्या लगता है कि ऐसे में Hill View hospital में जो नितेश प्रिया सर हैं वो इस चीज़ की जिम्मेदारी लेते हैं कि भाई अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं?
नहीं, जिम्मेदारी तो मैं डेफिनेटली एक विकल्प के तौर पे हूँ कि मैं अपने पूरे एफर्ट्स लगा के सारे जो भी हमारे पास आए उनको ईमानदारी से जो भी जस्टिफाइड ट्रीटमेंट हो सब दें और सबके प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन या निदान दें और सभी लोग जो यहाँ आए यहाँ अच्छे से स्वस्थ होके ठीक होके जाएं। हमारी यही कोशिश रहेगी और होपफुली ऐसा हम कर पा रहे हैं। इतने दिनों से घुटने के भी अभी हज़ार से ज़्यादा नी रिप्लेसमेंट हम कर चुके हैं, स्पाइन की भी सर्जरीज़ या स्पोर्ट्स इंजरीज़, लिगामेंट की सर्जरीज़ या फ्रैक्चर, कॉम्प्लेक्स फ्रैक्चर सर्जरीज़, वो सभी हम कर पा रहे हैं। और शहर में और राज्य में, इनफैक्ट पड़ोसी राज्यों से भी, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, उड़ीसा से भी हमारे पास पेशेंट्स आते हैं और सभी लोग संतुष्ट होके जाते हैं।
देखिए, इतने लोग जो हैं सर से जुड़े हुए हैं, और क्या जब भी यहाँ पर हॉस्पिटल में कोई आ रहा है घुट खासकर हड्डियों के प्रॉब्लम को लेकर, तो क्या सारी चीज़ों का इलाज यहाँ पर हो रहा है हड्डियों?
जी मैम, सारी चीज़ों का इलाज संभव है। मैं और हमारी टीम हम चौबीस घंटे किसी भी पेशेंट को रिसीव करने के लिए, इमरजेंसी हो या किसी भी चीज़ हो, हम लोग चौबीस घंटे अवेलेबल हैं पूरे तीन सौ पैंसठ दिन हर समय हमारी टीम तैयार है और किसी भी तरह की हड्डियों की समस्या का सलूशन है हमारे पास।
बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स भी हैं, अच्छे अच्छे भी बहुत सारे डॉक्टर हैं, तो क्या लगता है लोग Hill View को क्यों चुनेंगे कि हाँ भाई मुझे Hill View में आना चाहिए, यही इलाज करवाना चाहिए?
मैम मैं बाकी लोगों पे तो कमेंट नहीं कर सकता हूँ, मैं इतना चीज़ ये बोल सकता हूँ कि हम अपनी पूरी ईमानदारी और मेहनत से पेशेंट को ठीक करने की कोशिश करेंगे और उन्हें एक पर्सनल टच देंगे, उनको सारे पेशेंट्स को अपने परिवार, अपने फैमिली मेम्बर्स की तरह समझेंगे और जो सही सोल्यूशन होगा वो एडवाइस करेंगे। हमारे जो भी फ्रैटर्निटी में बहुत सारी चीज़ें लोग पेशेंट्स को भी लगता है कि नहीं डॉक्टर भी कमर्शियल हो गए, बट मैं I hope and I promise कि हम लोग अभी भी उन सब चीज़ों से थोड़ी दूर हैं।
बिल्कुल पैसे वाली कोई वैसी बात नहीं आती है कि भाई कम पैसे हैं तो इलाज नहीं हो पाएगा।
नहीं मैम, ऐसा नहीं है। हमारे हॉस्पिटल में बिना अभी भी इस हॉस्पिटल में बिना एडवांस के लोगों का एडमिशन होता है, लेकिन मैं एक बिज़नेस चला रहा हूँ, मेरे हॉस्पिटल में 200-250 स्टाफ हैं, मैं फ्री में तो इलाज नहीं कर सकता हूँ अनटिल अनलेस मुझे कोई गवर्नमेंट ग्रांट मिले। हाँ, जितने कम से कम लो पेमेंट पे जो भी मैं कर सकूँ, क्वालिटी सर्विसेज दे सकूँ, वो मैं करूँगा।
अच्छा, ऐसा भी होता था कि घुटनों के इलाज के लिए लोगों को बाहर जाना पड़ रहा था, बाहर राज्यों में बड़े-बड़े मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में जाने पड़ते थे, तो क्या अब उन मिथ्स से बाहर निकलने की ज़रूरत है?
यस मैम, डेफिनेटली। पहले लोग ट्रेंड लोग नहीं थे रांची में, अब हमारे जनरेशन में या हमसे नए जनरेशन बहुत लोग आ गए हैं। पहले रांची का जो भी था, और हर रांची नहीं, हर एक शहर धीरे धीरे इवॉल्व कर रहा है। अब बाहर जाके किसी भी चीज़ की ऑपरेशन, आई थिंक रांची में हर एक डॉक्टर हर एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सक्षम है। मैं नहीं, सिर्फ सभी लोग सक्षम हैं। अब सारी ट्रेनिंग, सारे इक्विपमेंट, सारे इम्प्लांट जितनी भी थी, अब किसी कोई मेट्रोपॉलिटन सिटी के लिए कोई रेस्ट्रिक्टेड नहीं है। हमारे पास हर एक चीज़, सारी टेक्नोलॉजी, सब चीज़ अवेलेबल है हमारे यहाँ, हम सब चीज़ कर सकते हैं। इनफैक्ट घुटनों के लिए तो पिछले जो छः सात आठ साल से मैं रांची में कर रहा हूँ, हज़ार से ज़्यादा घुटने बदले हैं और हमारा successful rate, success rate almost hundred percent है। और शहर में या कहीं बहुत सारे जितने लोग हैं सभी सेटिस्फाइड हैं, तभी तो लोग और करा रहे हैं बाहर। दूसरा एक एडवांटेज है कि यहाँ हम हमेशा अपने पेशेंट्स के लिए हमेशा अवेलेबल रहते हैं। मुंबई दिल्ली से लोग करा के आएँ, फिर यहाँ पे उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है कि वो उन, वो अपने ना डॉक्टर से कांटेक्ट रख पाते हैं, ना उनके डॉक्टर उनके लिए हमेशा अवेलेबल होते हैं। और हर छोटी छोटी चीज़ के लिए दिल्ली, बम्बई, अहमदाबाद, जयपुर, कहीं कैलकाटा इवन जाना पॉसिबल नहीं होता। यहाँ तो हम रात के बारह बजे भी किसी भी टाइम में लोगों के लिए अवेलेबल है। तो अवेलेबिलिटी भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, जब आपको सेम क्वालिटी मिल रही है, उससे कम पैसे में मिल रही है, आपका ट्रैवलिंग कॉस्ट बच रहा है, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है आपको एक भरोसा है कि आपका डॉक्टर आपके साथ हमेशा अवेलेबल है।
तो इलाज जो है रांची में संभव है घुटनों का। घुटनों से एक दिक्कत ये आ जाती है कि भाई हम ऑपरेशन करवा लेंगे या इलाज करवा लेंगे तो उसके बाद उठने बैठने नहीं पाएंगे या हम चल फिर नहीं सकेंगे, क्या ऐसा होता?
मैम ये बहुत रेयर केस में होता है। हमारे तो जितने एग्जाम्पल्स हैं, नॉर्मली हम अपने पेशेंट जो हमारे पास आते हैं पूछने, हम उनको पहले के एग्जाम्पल्स देते हैं। अपने किसी पेशेंट जिनका ऑपरेट हुआ हुआ हो उनसे जाके मिलिए, उनके एक्सपीरियंस से पूछिए। अब मुझे ये लगता है अगर सही तरह से सही इंडिकेशन में सही पेशेंट के साथ सही सर्जरी की जाए और सही फिजियोथेरेपी की जाए तो इसका सक्सेस रेट हंड्रेड परसेंट है।
मैम पहले तो ये कितना साल पुराना हॉस्पिटल है?
ये पैंतीस साल पुराना हॉस्पिटल है और हम लोग ये हॉस्पिटल चार बेड से हम लोगों ने शुरू किया था और ये हॉस्पिटल सबसे पहले Hill View नर्सिंग होम के नाम से जाना जाता था और यहाँ पे मैक्सिमम ऑब्स एंड गायनी मतलब डिलीवरीज़ के केसेस होते थे। लेकिन फिर लेटर ऑन हम लोग धीरे धीरे करके यहाँ पे सर्विसेज ऐड ऑन करते गए और अभी हम लोग हंड्रेड एंड वन बेडेड हॉस्पिटल है और अभी इसको आप मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल कह सकते हैं क्योंकि यहाँ पे हर तरह की सुविधा यहाँ पे उपलब्ध है, चाहे वो न्यूरो सर्जरी हो, ऑर्थोपेडिक्स हो, पीडियाट्रिक्स हो, यूरोलॉजी हो, जनरल सर्जरी हो, सारी तरह की सुविधा यहाँ पे उपलब्ध है।
तो किसी भी तरह के इलाज की ज़रूरत हो तो लोग Hill View को सिलेक्ट कर सकते
हाँ हाँ, आपको कोई तरह की भी अगर प्रॉब्लम हो आप यहाँ पे आ सकते हैं। और हम लोग का, हम लोग पहले भी आ, कह चुके हैं कि हम लोग का जो कॉस्ट है वो काफ़ी किफ़ायती और हम लोग बहुत ही एथिकल वे में हम लोग प्रैक्टिस करते हैं और ये हम लोग का मोटो है।
हैं। लोगों को बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है कि हमारे पास नहीं है पैसे या फिर कम है, तो लोग यहाँ पर आ सकते हैं।
हाँ हाँ, यहाँ पे हम लोग का जो भी सर्विसेज है बहुत ही नॉमिनल प्राइसेस है।
बहुत ही कम कीमत है।
हाँ, और हम लोग के हॉस्पिटल में हम लोग पहले से ही ये आप कह सकते हैं कि एक ये सुविधा हम लोग देते हैं कि जब भी हम लोग एडमिशन करते हैं हम लोग एडवांस, क्योंकि आप किसी भी हॉस्पिटल में जाएंगे तो वहाँ पे वो लोग पहले बोलेंगे आप पैसे जमा कीजिए, लेकिन ये एक ऐसा हॉस्पिटल है पहले हम लोग मरीज़ को देखते हैं, बाद में हम लोग
ये एडवांस वगैरह जो देखिए प्रायोरिटी जो है इनकी वो है कि मरीज़ जो है जो अस्वस्थ होकर आया है वो यहाँ बिल्कुल स्वस्थ होकर जाए।
फिनेंस को देखते हैं।
और अच्छी बात यही है कि इस हॉस्पिटल में लोग आ रहे हैं तो सक्सेस रेट काफ़ी अच्छा है स्वस्थ होकर जाने का जी, और लोग काफ़ी स्वस्थ होकर जा रहे हैं, ये एक बहुत अच्छी बात है। और हर हॉस्पिटल की अच्छी बात यही होनी भी चाहिए कि लोग यहाँ जब आए बीमार होकर तो वो यहाँ से बिल्कुल स्वस्थ होकर निकले, बिल्कुल मस्त होकर निकले और अपनी ज़िंदगी बहुत आज़ादी से जी सकें, खुलेआम जी सकें।
Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.